Hello guys, welcome to my channel unique developer. And आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि हम ये जो सारी फ़ीस डिटेल्स है उनको हम डेटाबेस में स्टोर करने वाले हैं। तो उसके लिए हमें डेटाबेस में एक टेबल क्रिएट करना होगा फ़ीस डिटेल्स नाम से, तो हम वो क्रिएट करने वाले हैं आज। एंड गाइस, लास्ट की वीडियो में हमने ये कंप्लीट किया था, यहाँ पर कोर्स नेम डिस्प्ले कैसे करना है वो हमने देखा था, जैसे जावा पाइथन। तो अब यहाँ पर अगर यूज़र ने सेलेक्ट किया पाइथन तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली यहाँ पर डिस्प्ले हो जाना चाहिए। तो वो मैं करना भूल गया था, तो मैं इस वीडियो में कर देता हूँ उसको भी जल्दी से। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर इस पर एक इवेंट अप्लाई करना है, action event, action action perform, and sorry कहाँ गया वो, एक minute, action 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 perform. तो यहाँ पे मुझे उसकी कोडिंग करनी है। तो मुझे सिंपली कुछ करना नहीं, यहाँ पर जब यूज़र सेलेक्ट करेगा तो ये फील्ड में टेक्स्ट में सेट हो जाना चाहिए कोर्स का नाम। तो इसके पहले मैं नाम चेक कर लेता हूँ, मैं T X T course name, तो T X T course name dot set text, हमें इस पर टेक्स्ट सेट करना, क्या टेस्ट सेट, टेस्ट से टेक्स्ट सेट करना है यहाँ पर जो यूज़र ने सेलेक्ट किया था। इसको कॉम्बो बॉक्स का नाम मैं एक बार चेक कर लूँ, कॉम्बो कोर्स, तो combo course dot get selected item dot to string, to string में कन्वर्ट करते हैं बिकॉज ये ऑब्जेक्ट रिटर्न करता है। ठीक है, तो अब अगर मैं इसे रन करूँ तो मैंने अगर बाय डिफ़ॉल्ट ये जावा सेलेक्ट करके आ रहा है बिकॉज ये जो आ, हमारा पहले से बाय डिफ़ॉल्ट सेलेक्टेड है जावा, तो इसलिए यहाँ पर जावा आ रहा है। अगर आप पाइथन करेंगे तो यहाँ पे पाइथन आ जाएगा, स्प्रिंग करेंगे स्प्रिंग आ जाएगा। ठीक है, तो अभी हम डेटाबेस में एक टेबल क्रिएट कर लेते हैं ताकि हम इन सभी रिकॉर्ड को इंसर्ट कर सके। उससे पहले गाइस, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले। और ये जो हमारी फीस मैनेजमेंट की सीरीज़ है उसकी मैंने एक प्लेलिस्ट बना के रखी है। अगर आप यूट्यूब पर जाके सर्च करते हैं unique developer तो वहाँ पर आप मेरे चैनल में जाइए, यहाँ पर प्लेलिस्ट में जाइए और fees management system complete project, उसमें मैं सारे वीडियोस डालने वाला हूँ। जो भी वीडियोस आने वाले अपकमिंग वीडियोस मैं इसी सीरीज़ में ऐड कर दूँगा ताकि आपको यहाँ वहाँ ढूंढने की ज़रूरत ना पड़े। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। तो मैं अभी मैं derby डेटाबेस यूज़ कर रहा हूँ, तो उसके लिए मैंने एक कोड, आपको मैं कोड प्रोवाइड करूँगा डिस्क्रिप्शन में। बेसिकली ये कमांड है हमारा टेबल क्रिएट करने के लिए। तो ये अब एक्चुअली होता क्या है पता है आपको कि हम जो ये, ये जो अभी CREATE TABLE का कमांड है ना, ये डी डी एल स्टेटमेंट होता है, डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज। तो ये डी डी एल जो स्टेटमेंट होता है ना, वो हमें एग्जीक्यूट नहीं कर, अगर आप as a Java developer work करते कंपनी में तो आपको ये D D L command execute नहीं करने पड़ते, वो डेटाबेस की टीम करती है। जैसे कि टेबल क्रिएट करना, उसके अंदर ट्रिगर्स ट्रिगर क्रिएट करना, तो वो सब काम जो होते हैं ना वो डेटाबेस की टीम करते हैं। आपको सिर्फ डीएमएल कमांड एग्जीक्यूट करने होते हैं अपने कोड में, जैसे सेलेक्ट क्यूरी अपडेट करना हो, कुछ कॉलम अपडेट करना है, डिलीट करना है कोई डेटाबेस में, तो वो आपको करना पड़ता है। बाकी बिकॉज यार क्योंकि डेटाबेस जो होता है ना वो बहुत कॉम्प्लेक्स होता है। अगर आप बड़े प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हो तो वहाँ पर जावा आपको डेटाबेस में ट्रिगर की ज़रूरत पड़ सकती है, प्रोसीजर्स की ज़रूरत पड़ सकती है, जॉइंस हमें अप्लाई करने पड़ते हैं, तो उसके लिए प्रोफेशनल डेटाबेस की टीम होती है जो वो सब टास्क को परफॉर्म करते हैं। आपको सिर्फ अपने कोड में डीएमएल स्टेटमेंट को यूज़ करना होता है। जैसे टेबल आपको क्रिएट होकर मिल जाता है डेटाबेस टीम से, तो आप बस उसमें आपको क्या इन्फॉर्मेशन अपडेट डिलीट का कोड आपको अपने जावा में लिखना पड़ता है। ठीक है, तो मैं आपको ये कोड प्रोवाइड कर दे रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो मैंने बेसिकली MySQL के लिए भी कोड लिखा है और ये हमारा derby डेटाबेस के लिए भी कोड है। तो अगर आप MySQL use कर रहे हो तो आप इस कोड को एग्जीक्यूट करिए, और अगर आप derby यूज़ कर रहे हो तो इस कोड को एग्जीक्यूट करिए। तो मैं derby यूज़ कर रहा हूँ तो मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ, create table fees details, and ये जो सर्विस में जाकर अगर आपने डेटाबेस को स्टार्ट करना है यहाँ पर जाइए, सॉरी ये हमारा जावा डी बी, यहाँ पर जाइए, स्टार्ट सर्वर कर दीजिए। तो आपको डेटाबेस यहाँ पर हमारा डेटाबेस है, ये हमारा डेटाबेस है, मैंने इसे ऑलरेडी कनेक्ट कर रखा है। आप डबल क्लिक करेंगे तो आपको यूज़र नेम पासवर्ड पूछेगा, आप एंटर कर दीजिए। अब टेबल में मैंने यहाँ पर एक पहले से क्रिएट किया हुआ, तो मैं इसे अगर डिलीट कर देता हूँ आपके लिए, ठीक है, ताकि आपको मैं समझा सकूँ। तो अगर टेबल्स में जाके यहाँ पर करिए एग्जीक्यूट कमांड और यहाँ पर इसे कॉपी पेस्ट कर दीजिए, सिंपली रन कर दीजिए। एंड देखिए यहाँ पर क्रिएट हो गया, fees details आ गई है। तो अब हमें मैं, अब, अब हमें करना क्या है कि ये जो है ना हमारी जो हमारा फ़ीस जो रिसिप्ट नंबर पे जो फ़ीस रिसिप्ट नंबर जनरेट होगा ना, वो हमें ऑटोमेटिक जनरेट करना। सपोज अगर लास्ट रिसिप्ट नंबर वन है तो हमें नेक्स्ट रिसिप्ट नंबर टू है तो टू होगी तो वो ऑटोमेटिक यहाँ पर सेट हो जानी चाहिए। उसके लिए तो मैं एक फंक्शन क्रिएट करूँगा जिससे हम यहाँ पर सेट करेंगे ऑटोमेटिकली। सपोज अगर यूज़र ने दस फीस ऐड कर दिए डेटाबेस में, तो यहाँ पर जो नेक्स्ट फीस ऐड करने के लिए आएगा, यहाँ पे रिसिप्ट नंबर जनरेट दिखे डिस्प्ले होगा इलेवन, because ten तो ऑलरेडी अवेलेबल है डेटाबेस में। तो नेक्स्ट अभी जो हम रिकॉर्ड इंसर्ट करने वाले उसका रिसिप्ट नंबर इलेवन होगा, वो हम डिस्प्ले करेंगे। तो उसके लिए मैं एक सिंपल कोड लिख देता हूँ। तो अब मैं हमारा लास्ट मेथड हमने क्या क्रिएट किया था, फील कॉम्बो, उसके नीचे मैं क्रिएट करता हूँ यहाँ पर पब्लिक इंट, बिकॉज हमें integer value receipt number integer है। अगर आपने कोड पे ध्यान दिया होगा तो यहाँ पर रिसिप्ट नंबर इंट है, तो हम इसलिए मैं रिटर्न टाइप इंट रख रहा हूँ। Int get receipt, sorry get receipt number, and हमें ट्राई कैच में डेटाबेस की कोडिंग करनी है।
तो अब आप, अब मैं आपको एक सिंपल तरीका बताऊँ, जैसे आपको बार बार connection con is equal to driver manager dot get connection लिखना पड़ता है, क्लास डॉट फॉर नेम लिखना पड़ता है। तो मैं आपको एक आज एक तरीका बताऊँ जिससे आपको ये बार बार लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, जो मैंने इंप्लीमेंट किया है, मैंने बहुत बार इसे इंप्लीमेंट किया, आप भी यूज़ कर सकते हैं। तो इससे आपको एक्चुअल पता चलेगा कि मेथड का काम क्या होता है। आपने बहुत बार मेथड पढ़ा होगा कि मेथड कोड रीयूजेबिलिटी में हेल्प करते हैं, हमें एक ही कोड को बार बार लिखना नहीं पड़ता है। तो आज मैं उसका एक आपको प्रैक्टिकल यूज़ करके बताता हूँ, जिसे मैंने एक पहले से क्रिएट किया था, मैं इसे डिलीट कर देता हूँ, ठीक है, सेफली डिलीट। तो मैं आपको एक, ताकि मैं आपको एक मेथड क्रिएट करेंगे हम, उसे हमें बस यहाँ पर कॉल करना होगा, जहाँ जहाँ पे हमें डेटाबेस चाहिए हमें बस वहाँ पर कॉल करना होगा, ताकि हमें बार बार यहाँ पर ड्राइवर मैनेजर एंड कनेक्शन को बार बार ना लिखना पड़े, ठीक है। तो मैं एक यहाँ पर एक क्लास क्रिएट करता हूँ, जावा क्लास, इसका नाम रखता हूँ D B connection, D B connection, and इसमें एक मैं मेथड क्रिएट करता हूँ पब्लिक वॉइड, वॉइड नहीं, हमें कनेक्शन रिटर्न करना है, तो कनेक्शन इसका रिटर्न टाइप होगा connection, connection get, get connection नाम दे देता हूँ मैं। एक गेट कनेक्शन मेथड है जो ड्राइवर मैनेजर क्लास में, वो नहीं, हमारा खुद का मेथड है, ये हम क्रिएट कर रहे हैं। तो यहाँ पे भी ट्राई कैच आएगा, बिकॉज हम क्लास को लोड करने वाले हैं, एसक्यूएल का कोड लिखने वाले हैं, तो हमें एक्सेप्शन हैंडल करना पड़ेगा। एंड यहाँ पर मैं सबसे पहले डिक्लेयर कर देता हूँ connection con is equal to null, because ये एक, ये हमारा लोकल वेरिएबल है, क्योंकि हम इसे मेथड के अंदर आ, लिख रहे हैं तो ये हमारा लोकल वेरिएबल है। अगर मैं यहाँ पे लिखता तो ये इंस्टेंट वेरिएबल हो जाता, ठीक है। तो कनेक्शन कॉन, अब मुझे इसे चाहे तो क्लास को भी लोड कर सकते हैं, नहीं भी करेंगे तो भी अभी अपडेट वर्जन में ये वर्क कर देता है। अगर आप क्लास लोड नहीं कर रहे तो भी क्लास पाथ से वो क्लास को ले लेता। तो मैं क्लास का नाम यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, क्लास का नाम मैंने उठाया। आप अगर माई का डेटाबेस यूज़ करें तो आप माई की ड्राइवर क्लास का नाम यहाँ पे पास करिए। तो क्लास नेम हो गया एंड कनेक्शन में हमारा driver manager dot get connection and हमें यहाँ पर पास करना है कनेक्शन यूआरएल। तो मैं उसे भी कॉपी कर, यहाँ पर हमने लिखा हुआ पहले से फिल कॉम्बो मेथड में, तो उसे मैंने कॉपी किया एंड ये हमारा डीबी कनेक्शन यहाँ पर मैंने पेस्ट कर दिया, ठीक है। एंड यहाँ पर अगर कोई एरर आता है तो हम उसे प्रिंट कर देंगे, e dot print stack trace and end में हमें रिटर्न करना होगा, बिकॉज इसका रिटर्न टाइप कनेक्शन है तो हमें कनेक्शन को रिटर्न कराना होगा, रिटर्न कॉन।
ओके, सो ये हमारा मेथड बन गया। अब हमें बार बार जब भी हमें डेटाबेस से कम्युनिकेट करना है ना, तो खाली हमें डीबी कनेक्शन के गेट कनेक्शन मेथड को कॉल करना है, हमें कनेक्शन ऑब्जेक्ट रिटर्न करके दे देगा। हमें बार बार हर जगह ये लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ एक बार, जैसे अभी ये मेरा मेथड था, यहाँ पे मुझे कनेक्शन ऑब्जेक्ट चाहिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ connection con is equal to D B connection, जो हमारी क्लास है वो मैंने इसी पैकेज में बनाया, जिस पैकेज में मेरी सारी क्लासेस है उसी में मैंने यहाँ पे बनाया D B connection dot get connection dot get. Okay, so मैंने यहाँ पर एक गलती कर दी, मुझे इसे स्टैटिक बनाना पड़ेगा। तो स्टैटिक, ओह सॉरी, अच्छा यहाँ पे एरर क्यों आया, बिकॉज ये लोकल वेरिएबल है, तो हम लोकल वेरिएबल पे आपको पता होगा हम कोई मॉडिफायर अप्लाई नहीं कर सकते। जैसे अभी ये लोकल वेरिएबल है ना, अभी यहाँ पर रहता तो इंस्टेंट वेरिएबल होता, बट अभी हमने मेथड के अंदर क्रिएट किया तो लोकल वेरिएबल, तो लोकल वेरिएबल पर, लोकल वेरिएबल पे आप पब्लिक, प्राइवेट, प्रोटेक्टेड ये मॉडिफायर्स अप्लाई नहीं कर सकते। जैसे अगर मैं पब्लिक करूँ तो मुझे एरर आएगा, प्राइवेट करूँ फिर भी एरर आएगा। वाई? बिकॉज जो लोकल वेरिएबल्स होते हैं ना, मॉडिफायर्स का काम क्या होता है, स्कोप को डिफाइन करना। जैसे अगर मैं कोई वेरिएबल को पब्लिक रखता हूँ तो मैं उसे दूसरी क्लास में भी एक्सेस कर सकता हूँ, दूसरे पैकेज में भी एक्सेस कर सकता हूँ। लेकिन, लेकिन ये क्या है, लोकल वेरिएबल। लोकल वेरिएबल का स्कोप क्या होता है, खाली उस मेथड के अंदर ही होता है। अगर हम इसे मेथड के बाहर एक्सेस नहीं कर सकते तो यहाँ पर उसे पब्लिक, प्राइवेट या डिफ़ॉल्ट या प्रोटेक्टेड डिक्लेयर करें कुछ फ़ायदा नहीं है, क्योंकि इसका स्कोप इस मेथड के अंदर ही है। ये जो गेट कनेक्शन मेथड है इसके अंदर ही हम इसे यूज़ कर सकते हैं, इस, इस वेरिएबल को। तो इसलिए यहाँ पर कोई मॉडिफायर एप्लीकेबल नहीं, खाली एक मॉडिफायर एप्लीकेबल होता है, वो है फाइनल, ठीक है। खाली आप लोकल वेरिएबल पे खाली एक मॉडिफायर अप्लाई, मॉडिफायर अप्लाई कर सकते हैं, वो है फाइनल। एरर आ रहा है बिकॉज यहाँ पर फाइनल एक बार इनिशियलाइज हो गया तो उसे हम दोबारा इनिशियलाइज नहीं कर सकते। ओके, तो can not assign a value to final variable, इसलिए तो मैं इसे हटा देता हूँ। फाइनल क्या होता है, बेसिकली कांस्टेंट होते हैं। तो मैं इसे, मुझे इस क्ला मेथड को स्टैटिक बनाना था ताकि मैं उसे डायरेक्ट ऑब्जेक्ट क्रिएट किए बिना ही कॉल कर सकूँ। हम्म, अगर मैं अभी, अगर मुझे, अगर मैं इसे स्टैटिक नहीं बनाता तो मुझे यहाँ पर पहले DB connection, DB is equal to इसका ऑब्जेक्ट बनाना पड़ता है, basically DB connection, DB is equal to new DB connection, फिर डीबी डॉट गेट कनेक्शन करना पड़ता है। अगर बट मैं चाहता हूँ कि मुझे डायरेक्ट एक्सेस कर लूँ तो डॉट गेट कनेक्शन मेथड आ गया। अब मुझे क्या होगा, यहाँ पर बार बार लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी डीबी, ये, ये वाला कोड मुझे बार बार नहीं लिखना पड़ेगा। मैं यहाँ पर डायरेक्ट सिंपली इस मेथड को कॉल कर दूँगा। और सपोज़ कल को अगर मैं कोई और डेटाबेस यूज़ कर रहा हूँ मुझे, तो यहाँ पर मुझे हर जगह चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, खाली मुझे यहाँ पर आकर ये डेटाबेस का नाम चेंज करना है, ठीक है। अगर आप माई डेटाबेस यूज़ करो तो सेम काम आप यहाँ पे भी कर सकते हैं, मतलब इसी तरह अगर आप सपोज आप मल्टीपल डेटाबेस यूज़ कर रहे हैं, आप, आप चाहते हैं कि मैं जब प्रोडक्ट हमारा जो प्रोजेक्ट हो, जैसे सपोज अगर आपका प्रोजेक्ट है तो जब उसमें दो तीन इन्वायरमेंट होती है, जैसे अगर आप प्रोडक्शन इन्वायरमेंट हो गया, आपका जो होता है प्रॉड इन्वायरमेंट होता है, एंड उसके बाद एक होता है जो टेस्टिंग के लिए इन्वायरमेंट होता है। तो टेस्टिंग के लिए हम कभी-कभी अलग डेटाबेस यूज़ करते हैं, एंड जो हमारा प्रोडक्शन इन्वायरमेंट होता है जिसमें हम कोड को जो हमारा रनिंग स्टेट में जाता है तो उसके लिए हम अलग डेटाबेस यूज़ करते हैं। तो अगर आप अलग-अलग डेटाबेस यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पर आप एक और मेथड बना लीजिए, पब्लिक गेट माइस्क्यूएल कनेक्शन, जिसमें आप माइस्क्यूएल का यू आर एल एंड का क्लास नेम दे दीजिए। तो जब भी आपको माइस्क्यूएल डेटाबेस से कम्युनिकेट करना है, आप यहाँ पर डी बी कनेक्शन कहाँ गया, D B connection dot get MySQL connection कर दीजिए, तो आपको माइस्क्यूएल डेटाबेस से कनेक्ट हो जाएगा। और अगर आप derby डेटाबेस यूज़ से करना चाहते हैं तो आपने गेट कनेक्शन बनाया हुआ है, इससे इससे कॉल कर दीजिए। तो आप मल्टीपल डेटाबेस से कॉल कर सक यूज़ कर सकते। तो मैं अभी कनेक्शन हो गया हमारा, तो अब प्रिपेयर स्टेटमेंट क्रिएट कर लेता हूँ। Prepare statement P S T is equal to con dot prepare statement. मुझे यहाँ पर कोड लिखना है, कोड मीन्स क्यूरी लिखनी है डेटाबेस की। सेलेक्ट, अब मुझे क्या सेलेक्ट करना है, रिसिप्ट, जो reciept नंबर है, reciept नंबर फ्रॉम टेबल का नाम है fees details. Select receipt number, तो मुझे reciept नंबर चाहिए, बट मुझे क्या चाहिए, लास्ट का reciept नंबर चाहिए। सपोज अगर डेटाबेस में टेन रिकॉर्ड है तो मुझे reciept नंबर क्या रिटर्न होना चाहिए, टेन। मुझे लास्ट reciept नंबर चाहिए, नाइन सेवन से मुझे कोई मतलब नहीं, जो डेटाबेस में जो लास्ट रिकॉर्ड है मुझे उसका नंबर चाहिए, reciept नंबर। तो मैं यहाँ पे क्या कर दूंगा, मैक्स कर दूंगा। Max of receipt number means जो अभी करंटली इंसर्ट हुई जो मैक्स होगा, जैसे one two three four ten तक है तो टेन यहाँ पर रिटर्न हो जाएगा मैक्स वैल्यू में। हो गया, मैं इसे एग्जीक्यूट कर देता हूँ। P S T dot exe P S T dot execute query and इसके जो रिजल्ट रिटर्न होगा उसे हम रिजल्ट सेट में स्टोर कर लेते हैं। एंड यहाँ पर मैं अभी चेक करता हूँ, अगर अगर हमें कुछ रिटर्न में आया रिजल्ट सेट में डॉट नेक्स्ट मीन्स डेटाबेस में कुछ है, अगर ट्रू होता है। अब अगर ये ट्रू नहीं लिखेंगे तो भी चलेगा बिकॉज ये रिटर्न करता है ट्रू, तो अगर ये इफ स्टेटमेंट ट्रू होगा तभी ये कंडीशन चलेगा, या तो आप लिख भी सकते हैं ट्रू। तो मुझे क्या करना है, R S dot get int, sorry get int. अब मुझे reciept नंबर, ये reciept नंबर गेट करनी है। गेट करके मुझे एक वेरिएबल में स्टोर करना होगा। मैंने वेरिएबल बनाना भूल गया तो मैं उसे बना लेता हूँ। Receipt number equal to zero, ये भी लोकल वेरिएबल है, ठीक है। तो अभी आपको लग रहा होगा मैं बार बार लोकल वेरिएबल बोल रहा हूँ, इंस्टेंट वेरिएबल बोल रहा हूँ, लेकिन यही फ़र्क होता है जब आप अगर आप जब आपको नॉलेज मिलती है ना, तो आप एक प्रोग्राम को ज, आप अगर एक फ्रेशर एक प्रोग्राम को जिस तरह से देखता है ना, एक दस साल का एक्सपीरियंस का बंदा उस प्रोग्राम को अलग तरीके से देखता है। तो मैं मुझे आदत हो गई है वेरिएबल्स को, मतलब प्रोग्राम को किसी अलग तरीके से देखने के लिए। अगर आप भी कोडिंग में प्रैक्टिस करते रहेंगे एक दो साल, आपको खुद पता चल जाएगा कि आप अगर आप अपना पुराना कोड देखेंगे ना खुद का पहले का, एक साल दो साल पहले का, तो आपको हंसी आएगी, बोलेगी आप सोचेंगे मैं किस तरह से कोडिंग करता था, ठीक है। ऐसा मेरे साथ हुआ है, इसलिए मैं आपको अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ। एंड यहाँ पर reciept नंबर में मैं इसे स्टोर कर लेता हूँ एंड एंड में मैं रिटर्न कर देता हूँ जो reciept नंबर होगा हमारा।
ठीक है, ये हो गया रिसिप्ट नंबर। यहाँ पे एरर को प्रिंट कर देते हैं, एरर मीन्स एक्सेप्शन। ठीक है, यहाँ पे मैंने क्या किया क्या कि एक रिसिप्ट नंबर नाम से वेरिएबल बना लिया जिसमें स्टार्टिंग में ज़ीरो होगा और हम लास्ट में डेटाबेस में जो मैक्स रिसिप्ट नंबर होगा उसको गेट करेंगे एंड उसको स्टोर करेंगे रिसिप्ट नंबर में। तो ये रिकॉर्ड जो है ना हमें एक ही वैल्यू रिटर्न करेगा, एक ही रो रिटर्न करेगा, ये दो तीन मल्टीपल रोस नहीं रिटर्न करने वाला है, क्योंकि एक ही रिटर्न रो, एक ही मतलब लास्ट मैक्स वैल्यू मीन्स एक ही मैक्स वैल्यू होगी ना डेटाबेस में। जैसे suppose one to one to ten है तो वन टू टेन में मैक्स क्या है, टेन है, तो टेन रिटर्न होगा, तो टेन हमें रिटर्न करना है। लेकिन हमें रिटर्न क्या करना है, टेन प्लस वन रिटर्न करना है, मतलब जो डेटाबेस में लास्ट वैल्यू उसमें प्लस वन करके हमें डिस्प्ले करो। तो हमने मेथड क्रिएट कर लिया, अब हमें इसे कॉल करना है, तो मैं इसे कंस्ट्रक्टर में कॉल कर दूंगा। कंस्ट्रक्टर में क्यों कॉल करो, ताकि जब हम रन करें तो यहाँ पे डिस्प्ले हो जाए ऑटोमेटिकली रिसिप्ट नंबर। तो मैं पहले इसका वेरिएबल का नाम चेक कर लेता हूँ, T S T dot receipt number. हमें इसको सेट करना पड़ेगा इस पर मेथड को, मेथड कॉल को नहीं, जो मेथड वैल्यू जो रिटर्न करेगा उसको यहाँ पे सेट करना पड़ेगा। तो पहले मैं int receipt sorry receipt number is equal to method को कॉल कर लेता हूँ। मेथड का नाम है गेट रिसिप्ट नंबर। तो आप सोच रहे होंगे मैंने इसको डायरेक्ट कैसे कॉल कर लिया, मैंने तो ऑब्जेक्ट क्रिएट ही नहीं किया। तो आप अब अब इसमें क्या हम सेम क्लास के अंदर कॉल कर रहे हैं ना, तो अगर आप सेम क्लास के अंदर किसी भी मेंबर को एक्सेस करना चाहते हो आप डायरेक्ट एक्सेस कर सकते हो विदाउट क्रिएटिंग द ऑब्जेक्ट. अगर आप दूसरी क्लास में एक्सेस करते हो, सपोज अगर मैं यहाँ पे इस क्लास में इसको एक्सेस करना चाहूँगा अगर डी बी रिसीव नंबर को, तो मुझे ऑब्जेक्ट क्रिएट करना पड़ता है ऐड फीस का, उसके बाद मैं इसको एक्सेप्ट कर, एक्सेस कर पाता। लेकिन मैं सेम क्लास के अंदर, मैं सेम क्लास के अंदर इस मेथड को बिना ऑब्जेक्ट क्रिएट किए भी कॉल कर सकता हूँ। तो रिसिप्ट नंबर एंड यहाँ पर, लेकिन ये रूल सिर्फ एप्लीकेबल है इंस्टेंट मेंबर्स के लिए। जैसे अगर आप, अगर मैं इसी कोड को अगर स्टैटिक स्टैटिक मेन मेथड में कॉल करना हुआ ना, तो मैं डायरेक्ट नहीं कॉल कर सकता, मुझे ऑब्जेक्ट क्रिएट करना होगा तभी मैं इसे कॉल कर पाऊँगा। ठीक है, तो मीन्स क्या, अगर आपको कोई इंस्टेंट मेंबर को आप डायरेक्ट स्टैटिक एरिया में एक्सेस नहीं कर सकते हो। अगर आपको कोई इंस्टेंट मेंबर स्टैटिक एरिया में एक्सेस करना तो पहले आप उसे ऑब्जेक्ट के थ्रू एक्सेस करिए, या तो आप एक्सेस ही नहीं कर सकते बेसिकली। जैसे अगर छोड़िए, अब इतना एग्जाम्पल वीडियो बड़ा हो जाएगा तो मैं इसे यहाँ पे रखता हूँ। अभी हम आगे बढ़ते हैं, तो रिसिप्ट नंबर हो गया। अब मैं इसे इन जो रिसिप्ट नंबर आएगा उसे मैं सेट कर देता हूँ, T X T receipt number dot set text. यहाँ पे मैं रिसिप्ट नंबर को स्टोर कर देता हूँ, बट ये इंटीजर है तो मैं इसे स्ट्रिंग में कन्वर्ट करना होगा, dot to string to string.
तो ये टू स्ट्रिंग में कन्वर्ट भी हो गया। वन मोर थिंग गाइस, अभी मैंने नोटिस किया यहाँ पर अगर मैं इस प्रोग्राम को रन करता हूँ ना तो आप देख सकते हो मुझे यहाँ पर एक एक्सेप्शन आ रहा है। मैं रन करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हो मुझे एक्सेप्शन आ रहा है, column receipt number is either not in any table. तो ये क्यों आ रहा है? बिकॉज मैंने यहाँ पर नेम रॉन्ग नेम मेंशन कर दिया। यहाँ पर रिसिप्ट नंबर आप देख सकते हो मेरे डेटाबेस के टेबल में यहाँ पर स्पेलिंग मिस्टेक हो गया, तो मैं उसे एक बार करेक्ट कर लेता हूँ, रिसिप्ट, एंड यहाँ पर भी रिसिप्ट करता हूँ, बट फिर भी मुझे एक एरर आएगा। अब मैं रन करके दिखाता हूँ। मैंने स्पेलिंग मिस्टेक मिस्टेक तो ठीक कर ली, बट अभी मुझे एक एरर आएगा। वो क्यों आएगा मैं आपको बताता हूँ। देख सकते हो मुझे यहाँ पर एक और आ रहा है, there is no column name receipt number. Why? Because यहाँ पर हमने ये जो हमारी मैक्स सेलेक्ट क्यूरी है ना, वो रिसिप्ट नंबर नहीं रिटर्न करने वाली, वो हमें रिटर्न करने वाली है एक वैल्यू सिर्फ, जो कि होगा मैक्स रिसिप्ट नंबर। तो मुझे उस वैल्यू को कैप्चर करना, ना कि उस रिसिप्ट नंबर को। तो ठीक है, तो मैं यहाँ पे वन कर देता हूँ। अगर मैं अब इसे रन करूँ तो आप देख सकते हो मुझे कोई एरर नहीं आएगा। यहाँ पर सक्सेसफुली हमारा प्रोग्राम रन कर रहा है। ठीक है, अब मैं अगर इसे रन करूँ तो मुझे आउटपुट में वन आना चाहिए। देख सकते हैं आप वन आ, क्योंकि अभी डेटाबेस में तो कोई भी रिकॉर्ड नहीं है। तो हमें हमारे फर्स्ट फर्स्ट फीस रिसिप्ट का नंबर क्या होगा, वन होगा। तो मैं अगर अगर मैंने यहाँ पे सब डेटा एंटर करके प्रिंट किया, मतलब सपोज डेटाबेस में रिकॉर्ड चला गया एंड मैं सेकेंड फीस रिसिप्ट जनरेट कर रहा हूँ, तो यहाँ पे रिकॉर्ड आ जाएगा। यहाँ पे डिस्प्ले होगा receipt number two, because one तो पहले से इंसर्ट है। ठीक है, तो आप ऑटो इंक्री आप बोले, आप सोच रहे हो मैंने ऑटो इंक्रीमेंट पे क्यों नहीं रखा, बिकॉज वन टू थ्री वहाँ पे भी इंक्रीमेंट था। बट ऑटो इंक्रीमेंट में प्रॉब्लम क्या होता है, अगर आपने suppose eighth eighth row delete कर दिया, सपोज आपके पास वन टू टेन रिकॉर्ड है, अगर आपने बीच में से फिफ्थ रो डिलीट किया ना, तो वो फिफ्थ रो डिलीट हो जाता है। बाद में आगे की वैल्यूज वैसी ही होती है, जैसे फाइव के बाद आप डायरेक्ट सपोज आपने सिक्स्थ सिक्स्थ वैल्यू को डिलीट कर दिया, सिक्स रिसिप्ट सिक्स्थ रिसिप्ट नंबर को, तो होगा क्या, फिफ्थ के बाद डायरेक्ट सेवेंथ आ जाएगा, सिक्स्थ तो वहाँ से चला जाएगा, लेकिन फिक्स सिक्स्थ रिसिप्ट नंबर गायब हो जाएगा। तो इससे क्या होगा, one by one one by one हम इसे इंसर्ट कर पाएंगे डेटाबेस में रिसिप्ट नंबर को। ओके सो गाइस, आज की वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में आपको बताऊंगा कि इन सारी वैल्यूज़ को अब डेटाबेस में हमारा अब मोस्ट ऑफ द काम वर्क हमारा हो गया, बस हमें इंसर्ट करना है अब इसे डेटाबेस में। हमारा जो ये पेज था ना, यही मेन पेज था, इस पर थोड़ा हमें ज़्यादा काम करना था। बाकी के जो मॉड्यूल्स होने वाले एडिट कोड, सर्च कोड, वो एक एक वीडियो के लिए काफ़ी होंगे, एक एक वीडियो में उन्हें ख़त्म कर दूंगा। ये थोड़ा मॉड्यूल बड़ा था ताकि आपको समझा सकूँ और बार बार मैं एक्सप्लेन नहीं करने वाला, ताकि मैंने आपको इसी इसी सीरीज़ में सब समझा दिया, अब कनेक्शन क्या होता है ये सब, इसलिए मैंने आपको एक्सप्लेन किया ताकि आगे वाले आने वाले वीडियोस में मुझे बार बार एक्सप्लेन ना करना पड़े और मैं फटाफट ख़त्म कर पाऊँ। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।